नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। स्पेशल रिपोर्ट की शुरुआत करेंगे। मिंत्रा ने लोगो क्या बदल दिया, मानो लोगों को एक बार फिर से किसी विज्ञापन, किसी लोगो, किसी कंपनी में अश्लीलता निकालने का मौका मिल गया हो। लेकिन ये सब शुरू कहां से हुआ, जानना चाहते हैं तो चलिए आपको बताते हैं। बीते कुछ दिनों से मिंत्रा कंपनी के लोगों पर काफी बवाल मचा हुआ है। लोगों का कहना है कि मिंत्रा के लोगो में जो एम अल्फाबेट इस्तेमाल हुआ है वो किसी महिला के पैरों जैसा लगता है, इसलिए ये महिलाओं के लिए अपमानजनक है। इस मुद्दे को सबसे पहले उठाया एक्टिविस्ट naaz patel ने। बस फिर क्या था, Social Media दो धड़ों में बट गया। कुछ यूजर्स ने कहा कि अश्लीलता देखने वाले के दिमाग में होती है, तो कुछ ने naaz patel का समर्थन किया। बस फिर क्या था, नतीजा ये हुआ कि लोगों को ही बदल दिया गया। मिंत्रा के लोगों का बवाल इतना हुआ कि लोगों ने दूरदर्शन के लोगों पर भी सवाल उठा दिए। आम लोग तो लगातार इस मुद्दे पर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं, तो ऐसे में सेलिब्रिटीज कहां पीछे रहने वाले थे। एक्टर और मॉडल मिलिंद सोमन ने मिंत्रा ब्रांड लोगो विवाद पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। मिलिंद सोमन ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने बिना मिंत्रा के नाम लिए अपने ट्वीट में लिखा कि लेटर एम कभी भी पहले जैसा नहीं रहेगा। आपको बता दें कि बीते दिनों कभी कोई फिल्म तो कभी कोई वेब सीरीज और फिर विज्ञापन धार्मिक सामाजिक भावनाओं को आहत करने को लेकर सुर्खियों में छाए रहे हैं।